हेलो बच्चों, how are you? Hope you are doing well और अच्छे से अपने एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हो। तो अब इस सेशन में हम पढ़ने वाले हैं translation, another important topic of molecular biology. Translation के बारे में हम पढ़ने वाले हैं बच्चे। तो ट्रांसलेशन क्या होता है? As you know the central dogma कि DNA dependent DNA synthesis is called replication. फिर रेप्लिकेशन के बाद क्या होता है? ट्रांसक्रिप्शन, एमआरएनए बनता है, डीएनए से एमआरएनए का बनना ट्रांसक्रिप्शन। फिर जब वो एमआरएनए बना है वो अब प्रोटीन बनाएगा, अपनी इंफॉर्मेशन को, न्यूक्लियोटाइड्स की इंफॉर्मेशन को अमीनो एसिड सीक्वेंस में ट्रांसलेट करेगा तो ट्रांसलेशन होगा। तो डेफिनेशन क्या होगा ट्रांसलेशन का? ट्रांसलेशन का डेफिनेशन बनेगा आपका कि the process of encoding, encoding information from mRNA, from mRNA to protein, और कहाँ होगा ये, और कहाँ होगा ये? इन राइबोसोम्स। तो राइबोसोम्स कहाँ होते हैं? साइटोप्लाज्म ऑफ सेल में। तो राइबोसोम्स में जब एमआरएनए प्रोटीन में कन्वर्ट होगा, पॉलीपेप्टाइड में कन्वर्ट होगा, तो दैट इज कॉल्ड ट्रांसलेशन। हम उसे क्या कहते हैं? ट्रांसलेशन कहते हैं। अब बच्चे जब ट्रांसलेशन की बात आती है तो ट्रांसलेशन में देखो, सपोज मेरे पास, सपोज मेरे पास एक न्यूक्लियोटाइड, um, आरएनए सीक्वेंस था, मैं वो आरएनए सीक्वेंस बनाती हूँ बच्चे। This is five is to three prime sequence of a mRNA. अब याद रखोगे कि यहाँ भी इनिशिएशन, एलोंगेशन, टर्मिनेशन होना है, और as per the genetic codon AUG is a start codon and UAE, genetic code के इंफॉर्मेशन के according AUG is a start codon and इसका डुअल फंक्शन है, AUG codes for the start codon. ये कोडोन, कोडोन हमारा ट्रिपलेट होता है, ट्रिपलेट मतलब तीन अमीन, तीन न्यूक्लियोटाइड बेसिस मिलके एक अमीनो एसिड को कोड करते हैं, that is genetic code is triplet in nature and commaless. Next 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 पे मूव करता है। और ये तीन, ये जो AUG है ये स्टार्ट, हमेशा ट्रांसलेशन AUG से स्टार्ट होगी and it codes for an amino acid. इससे कौन सा अमीनो एसिड बनेगा? Methionine. And UAA, UAG, UGA, उआ, उआग, उगा, ये तीनों क्या है? स्टॉप कोडोन, इसका कोई अमीनो एसिड नहीं है, तो यहाँ आके ट्रांसलेशन स्टॉप होगी। अब कहानी क्या आई कि पहले तीन अमीनो एसिड नहीं बना सकते थे कोई प्रोटीन, क्योंकि सबसे पहला तो AUG होगा और वो मिथियोनिन को बनाएगा। नो, ट्रांसलेशन स्टार्ट हुई यहाँ से, ये एक अमीनो एसिड बना, फिर ये एक अमीनो एसिड बना, फिर यहाँ से एक अमीनो एसिड बनेगा, अगेन अमीनो एसिड बनेगा, अमीनो एसिड कोड होगा, यहाँ आके रुक जाएगा क्योंकि स्टॉप कोडोन, कोई ट्रांसलेशन नहीं होगी, यहाँ पे कोई अमीनो एसिड नहीं आएगा। तो यहाँ पे इस पूरे सीक्वेंस में से अमीनो एसिड कितना बने? 1 2 3 4 5। This is a protein, with five amino acid, five amino acid. तो ये पोर्शन बचे, ये पोर्शन जो ट्रांसलेट हुआ ही नहीं, जो स्टार्ट कोडोन से पहले था या स्टॉप कोडोन के बाद था, वो पोर्शन जो ट्रांसलेट नहीं हो पाया एमआरएनए का, प्रोटीन में कन्वर्ट नहीं हो पाया, they regions are called UTRs. UTRs मतलब untranslated region, five prime untranslated region, three prime untranslated region ये कहलाएगा। क्लियर? अब बढ़ते हैं ट्रांसक्रिप्शन की तरफ, ट्रांसलेशन की तरफ बच्चे। तो जब ट्रांसलेशन की हम बात करते हैं ना, तो अगेन ट्रांसलेशन में थ्री स्टेप्स होते हैं। ट्रांसलेशन में थ्री स्टेप्स होते हैं। First is initiation. Initiation में क्या होगा? इनिशिएशन में क्या होगा? सबसे पहले तो ट्रांसलेशन के लिए टीआरएनए का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, क्योंकि अमीनो एसिड को राइबोसोम तक लेके आना, राइबोसोम में जहाँ ट्रांसलेशन हो रही है वहाँ अमीनो एसिड भी तो लाने पड़ेंगे, तो वो अमीनो एसिड को लाना कौन काम करता है? टीआरएनए, ट्रांसफर आरएनए, इसीलिए उसको बोलते हैं ट्रांसफर आरएनए। का मतलब ही यही है कि ट्रांसफर करेगा अमीनो एसिड को न्यूक्लियोटाइड की इंफॉर्मेशन कॉपी करने के लिए। तो हमें क्या करना होगा, उस अमीनो एसिड को एक्टिवेट करना होगा, एक्टिवेट करना होगा। तो सबसे पहला स्टेप यहाँ क्या होगा? एक्टिवेशन ऑफ अमीनो एसिड। किसका एक्टिवेशन करना है? अमीनो एसिड का एक्टिवेशन करना है। और किसी को भी एक्टिव करना है तो क्या जरूरत होती है? एनर्जी की जरूरत होती है। तो देखो बच्चे, आपका ये एक amino acid plus ATP, energy के लिए ATP, in the presence of amino acyl, amino acyl synthetase enzyme, amino acyl synthetase enzyme की प्रेजेंस में क्या बना देगा? Amino acid AMP enzyme complex. क्या बनाएगा? Amino acid AMP enzyme complex, मतलब एटीपी एएमपी में टूट गया और ये एंजाइम साथ में जुड़ गया, तो amino acid AMP enzyme complex बनाएगा। अब ये एंजाइम कॉम्प्लेक्स क्या करेगा? इस अमीनो एसिड को ट्रांसफर कर देगा टीआरएनए पे। क्या करेगा? Transfer of T on tRNA. तो सेकेंड पॉइंट क्या होगा? Transfer of, transfer of amino acid on tRNA. तो अब क्या होगा, ये जो आपका अमीनो असाइल टीआरएनए सिंथेटेज था, sorry amino acid AMP enzyme complex था, एएमपी एंजाइम कॉम्प्लेक्स था, ये टीआरएनए के साथ बाइंड होगा और बनाएगा अमीनो एसिड टीआरएनए कॉम्प्लेक्स। मतलब इसे हम क्या कहेंगे? एक्टिवेटेड टीआरएनए। और एंजाइम कॉम्प्लेक्स तो आपको पता है, एंजाइम कॉम्प्लेक्स यू नो हमेशा क्या हो जाता है, एंजाइम क्या होता है, वापस एज सच वापस निकल जाता है, क्योंकि एंजाइम हमेशा एक कैटलिस्ट का काम करता है। तो this leads to the initiation of transcription, this leads to the initiation of transcription. अब क्या होगा, जब इनिशिएशन होगी, असेंबली, थर्ड पॉइंट क्या होगा, असेंबली होगी इनिशिएशन में, तो स्मॉलर सब यूनिट ऑफ राइबोसोम, लार्जर सब यूनिट ऑफ राइबोसोम, ये एक साथ आ जाएँगे। पहले अलग-अलग पड़े थे, अब एक साथ जुड़ जाएँगे। और इनके बीच में क्या आएगा आपका, इनके बीच में क्या आएगा हमारा mRNA with 5 prime end. यहाँ हम 3 हाइपोथेटिकल साइट्स को मान लेंगे, हाइपोथेटिकल है, entry site, processing site, exit site. जब तक स्टार्ट कोडोन, ये एमआरएनए ऐसे जा रहा है, जा रहा है, जाता जाएगा, जाता जाएगा, जब तक start codon that is AUG processing site में नहीं आ जाता, क्योंकि उससे पहले क्या थे सारे अनट्रांसलेटेड रीजन, यूटीआर्स मूव करते रहेंगे। जैसे ही, जैसे ही स्टार्ट कोडोन यहाँ पहुंचेगा तो उसका कॉम्प्लीमेंट्री एक्टिवेटेड टीआरएनए यहाँ आ जाएगा, carrying the amino acid methionine, वो यहाँ पे बाइंड करेगा। और उसका जो नेक्स्ट सीक्वेंस होगा, ऑब्वियसली उसका जो नेक्स्ट पार्ट होगा, सीसीए मैंने लेट कर लिया, वो यहाँ होगा। पहले अमीनो एसिड का टीआरएनए, मतलब एयूजी का टीआरएनए हमेशा प्रोसेसिंग साइट में आके एंटर करेगा, बाइंड करेगा। रेस्ट अदर का कहाँ बाइंड करेगा, एंट्री साइट में। इसका टीआरएनए यहीं बाइंड कर जाएगा इसके साथ, ये कैरिंग अमीनो एसिड। अब क्या होगा, यहाँ से ये कटेगा, यहाँ से ये अमीनो एसिड कट करेगा और ज्वाइन हो जाएगा यहाँ पे, ये वाला फर्स्ट अमीनो एसिड यहाँ, with the help of an enzyme peptide transferase. किसकी हेल्प से, पेप्टाइड ट्रांसफरेज की हेल्प से। क्यों होगा, क्योंकि उसे long chain of amino acid बनानी थी, ट्रांसफरेज कट के जोड़ दिया। अब ये वाला टीआरएनए आपका एग्जिट साइड से बाहर, ये इधर मूव करेगा और अब फिर इधर मूव करेगा तो कट के इस तरह से बाइंड होके चलता रहेगा। You can see this diagram, you can see this diagram how एक एक्टिवेटेड टीआरएनए आ रहा है, एंट्री साइड पे वो एंटर करता है, फिर जो प्रोसेसिंग साइट पे पड़ा था टीआरएनए बहुत सारे अमीनो एसिड के साथ, वो कट के इधर जुड़ जाता है और ये वाला फिर इधर मूव कर जाएगा। वापस से सुनो, वापस से सुनो क्या हुआ, एंट्री साइट में एंट्री साइट को कॉपी करके, एंट्री साइट को देख के, जो एंट्री साइट में अमीनो एसिड था कोडोन था, एंट्री साइट में हम इसे क्या बोलेंगे, कोडोन। टीआरएनए पे उसका क्या होगा, एंटी कोडोन, और यहाँ दूसरी साइड पे उसका क्या होगा, अमीनो एसिड। जैसे ही एंट्री साइड में एक टीआरएनए विद अमीनो एसिड आएगा, प्रोसेसिंग साइट वाला टीआरएनए अपना अमीनो एसिड इसे शिफ्ट कर देगा with the help of an enzyme peptide transferase. This is called elongation. इसे हम क्या कहेंगे, एलोंगेशन हो रही है। और फिर ये without tRNA, without amino acid ये मूव करके एग्जिट कर जाएगा। अब एंट्री साइट वाला प्रोसेसिंग साइट में आएगा, प्रोसेसिंग साइड में आएगा तो ये वाला इधर, ऐसे आगे आगे बढ़ते जाएंगे, बढ़ते जाएंगे और फिर ये सेम प्रोसेस चलता जाएगा। अब आएगा लास्ट में टर्मिनेशन, एलोंगेशन के बाद होगा टर्मिनेशन। टर्मिनेशन में क्या होगा, when codon for stop, stop codon, codon for stop नहीं लिखते हैं, स्टॉप कोडॉन लिखते हैं। When stop codon enters A site, A site पे स्टॉप कोडॉन आएगा, there is no tRNA, there is no tRNA for stop codon. Stop codon के लिए कोई एक्टिवेटेड टीआरएनए नहीं होता क्योंकि स्टॉप कोडॉन किसी अमीनो एसिड को कोड नहीं करता, तो टीआरएनए नहीं बन पाएगा activated. Thus release factor, release factor एक ऐसा प्रोटीन है जो टीआरएनए जैसा दिखता है, binds to stop codon. Stop codon पे, आ, स्टॉप टीआरएनए की जगह रिलीज फैक्टर आएगा, तो पेप्टाइड ट्रांसफरेज अमीनो एसिड को काट देगा, लेकिन इधर जोड़ नहीं पाएगा क्योंकि वहां कोई और बॉन्ड बनाने वाला, पेप्टाइड बॉन्ड बनाने वाला नहीं था। Causes release of amino acid chain, polypeptide chain, release of amino acid chain, that is polypeptide chain. Polypeptide chain अलग हो जाएगी एंड रीअसेंबली, जो असेंबली हुई थी, रीअसेंबली ऑफ राइबोसोम, जो राइबोसोम इनिशिएशन के टाइम पे एक साथ जुड़े थे वो सब सेपरेट होके अलग हो जाएंगे, अलग हो जाएंगे। Is it clear? यहां से हमारा ट्रांसलेशन से क्या बना, एक अमीनो एसिड का सीक्वेंस बना, दैट इज कॉल्ड प्रोटीन। उसमें फर्दर फोल्डिंग्स होंगी और हमें एक फंक्शनल प्रोटीन मिल जाएगा। Thank you so much.